जीना है तो हंस के जियो। जय हिंद। आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और मस्त होंगे और आप अपनी तैयारी SS Classes के साथ जुड़कर अच्छे ढंग से कर रहे होंगे। इसी बीच SS Classes फिर आपके साथ आप जुड़ चुका है, तो आप अपना नोटबुक निकालिए और हाथों में कलम पकड़िए, क्योंकि आज फिर से आपके बीच कोशिका चैप्टर से 10 प्रश्न, 10 महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आया है। तो कहते हैं कि काम ऐसा करो कि पहचान बन जाए, काम ऐसा करो कि पहचान बन जाए और चलो ऐसा कि निशान बन जाए। अरे जिंदगी तो हर कोई जीता है मेरे दोस्त, अरे जिंदगी तो हर कोई जीता है मेरे दोस्त, जियो ऐसे की मिसाल बन जाए, जियो ऐसे की मिसाल बन जाए। तो चलिए आज हम लोग स्टार्ट करते हैं Biology का। आज फिर 10 प्रश्न है और जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके एग्जाम की दृष्टि से। तो चलिए हम बारी बारी से हर प्रश्न को आपके सामने व्याख्या सहित इसका उत्तर का हम लोग उत्तर की पुष्टि करते हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं। सबसे पहला प्रश्न है कि कोशिका का यातायात प्रबंधक किसे कहा जाता है? कोशिका का यातायात प्रबंधक किसे कहा जाता है? यातायात प्रबंधक कहने का मतलब हुआ कि ट्रैफिक पुलिस। जैसे कि हम लोग पढ़े थे सेल के बारे में, हम लोग पढ़े थे कि जो Mitochondria है ये हमारे शरीर में ऊर्जा का निर्माण करता है, लेकिन इस ऊर्जा को शरीर के विभिन्न अंगों तक पहुंचाने के लिए, डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए यातायात के रूप में जो है गोल्जिकाय काम करता है। तो इसका आंसर हो जाएगा गोल्जिकाय। लेकिन अगर हम राजधानी की बात करें तो इसमें क्या होता है कि कोशिकाओं के अंदर पानी जमा रहता है, जल का संग्रहण का कार्य राजधानी करता है। और ई आर इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जिसको हम लोग कहे थे कि हमारे कोशिका के अंदर कंकाल का काम करता है। और क्लोरोप्लास्ट जो, और क्लोरोप्लास्ट जो है भोजन, क्लोरोप्लास्ट जो हरी पत्तियां रहती है उन्हें भोजन निर्माण का कार्य करती है, यानी प्रकाश संश्लेषण का कार्य करती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा गोल्जी काय। चलिए अगला हम लोग प्रश्न देखते हैं कि कोशिका का मस्तिष्क किसे कहा जाता है, कोशिका का ब्रेन किसे कहा जाता है। तो देखिए हम लोग देखे थे कि सेंट्रोसोम जो है कोशिका विभाजन का काम करता है, राजधानी राजधानी में जल संग्रहण रहता है, Mitochondria ऊर्जा का निर्माण करता है, ऊर्जा बनाने का काम करता है। और ये जो केंद्रक है, ये जो केंद्रक है ये हम लोग का कोशिका का मस्तिष्क है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा केंद्रक। अब देखिए हम लोग तीसरा प्रश्न देखते हैं कि कोशिका में केंद्रक की खोज किसने किया था? कोशिका में केंद्रक की खोज किसने किया था? तो हमारे साथ आप जुड़े रहे और इसको नोट डाउन करते रहे। देखिए ये जो कोशिका में केंद्रक की खोज है, रॉबर्ट हुक सबसे पहले क्या किया था? कोशिका की खोज किया था। रॉबर्ट हुक कोशिका की खोज किया था। रॉबर्ट ब्राउन जो है केंद्रक की खोज किया था। रॉबर्ट ब्राउन केंद्रक की खोज किया था। तो इसका आंसर रॉबर्ट ब्राउन हो जाएगा। लेकिन अगर रॉबर्ट कोच की बात करें तो रॉबर्ट रॉबर्ट कोच क्या किया था? ट्यूबरकुलोसिस में जीवाणुओं की खोज किया था। और ल्यूवेनहॉक क्या है? जीवित कोशिका की खोज किया था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा रॉबर्ट ब्राउन। देखिए अगला प्रश्न है डीएनए, डीएनए का पूरा नाम क्या है? डीएनए का पूरा नाम क्या है? तो डीएनए का पूरा नाम है deoxyribonucleic acid, deoxyribonucleic acid. तो इसका सही आंसर हो जाएगा डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। देखिए अगला प्रश्न है कि सबसे बड़ी कोशिका है, सबसे बड़ी कोशिका है। तो अगर ये अगर मानव में कहा था कि मानव में सबसे बड़ी कोशिका क्या है, तो मानव की बात हम लोग अलग करते हैं। हम लोग देख लेते हैं कि नर और मादा में अलग अलग कोशिका पाया जाता है, सबसे छोटी सबसे बड़ी। लेकिन यहाँ ओवरऑल पूरी संसार की बात हो रही है कि सबसे बड़ी कोशिका क्या है, तो सबसे बड़ी कोशिका हो जाएगा आपका शुतुरमुर्ग का, सबसे छोटी, सॉरी सबसे नहीं, सबसे बड़ी कोशिका, सबसे बड़ी कोशिका 45 नंबर में है सबसे बड़ी कोशिका, तो सबसे बड़ी कोशिका हो जाएगा आपका शुतुरमुर्ग का अंडा। लेकिन सबसे देश सबसे छोटी कोशिका है। अगला प्रश्न है 46 नंबर में कि सबसे छोटी कोशिका है, सबसे छोटी कोशिका, तो जब अगर सबसे छोटी कोशिका की बात करें तो इसका सबसे छोटी कोशिका हो जाएगा माइकोप्लाज्मा, माइकोप्लाज्मा सबसे छोटी कोशिका माइकोप्लाज्मा, सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग का अंडा। आपको क्लियर हो गया होगा। तो चलिए 47 नंबर देखते हैं, एक तंत्रिका कोशिका की लंबाई कितना होता है? एक तंत्रिका कोशिका की लंबाई हो सकती है, मतलब एक तंत्रिका जो कोशिका है उसकी लंबाई कितना होती है, तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा वन मीटर, वन मीटर। एक तंत्रिका कोशिका की जो लंबाई है वो हो जाएगा वन मीटर। आगे हम लोग देखते हैं कि साधारण मानव में गुणसूत्र होते हैं, साधारण मानव में गुणसूत्र होते हैं। हम बताए थे कि नर और पुरुष, नर और मादा, इन दोनों में गुणसूत्र पाया जाता है, जिसको हम लोग जो गुणसूत्र है वो संख्या में छियालीस होता है और जोड़ा में तेईस होता है। इसमें एक में एक्स एक्स गुणसूत्र पाया जाता है और एक्स वाई पाया जाता है। जो एक्स और वाई है इन दोनों विभेद के कारण लड़का और लड़की में हम लोग अंतर करते हैं। तो यहाँ क्या होगा कि साधारण मानव में गुणसूत्र होते हैं, गुणसूत्र होते हैं, तो यहाँ पर देखिए छियालीस गुणसूत्र होते हैं, छियालीस गुणसूत्र होते हैं। लेकिन अगर जोड़ा की बात रहता तो हम लोग लिखते हैं तेईस जोड़ा, तेईस जोड़ा। अगर जोड़ा की बात रहता तो हम लोग लिखते हैं तेईस। देखिए डीएनए की खोज किसने किया, डीएनए की, डीएनए की खोज किसने किया, डीएनए की खोज किसने किया, तो देखिए वाटसन और क्रिक, वाटसन और क्रिक जो है ये डीएनए से संबंधित जो दो हेलिक्स मॉडल है उन्होंने बताया था वाटसन और क्रिक ने। और मेडल जो है वो चना के जो मटर के जो पौधा होता है उसमें उन्होंने क्या किया था कि अपना प्रयोग किया था। और जोहानसन ने जीन का खोज किया था, जोहानसन किसका खोज किया था, जीन का। लेकिन वाटसन और क्रिक जो है और डीएनए की खोज किया था वाटसन और क्रिक। आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग फिफ्टी नंबर कि भारतीय कोशिका विज्ञान के जनक किसे कहा जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भारतीय कोशिका विज्ञान के जनक। हमने ये सारे क्वेश्चन जो है हम, कई बुक, बुक को हमने पढ़ने के बाद ये आपके लिए हमने तैयार किया है, जो कि आपके परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि SS Classes आपके साथ आपके एग्जाम तक जुड़े रहेंगे, तो आप भी हमारे साथ जुड़े रहें और इसको नोट डाउन करते रहें। तो हम लोग देखते हैं कि फिफ्टी नंबर जो प्रश्न है, भारतीय कोशिका विज्ञान के जनक किसे कहा जाता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा अरुण कुमार। अरुण कुमार भारतीय कोशिका विज्ञान के जनक किसे कहा जाता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा अरुण कुमार। तो आशा करते हैं कि आपको ये जो हम SS Classes का ऑब्जेक्टिव सेशन चल रहा है ये आपको अच्छी तरह से समझ में आ रहा होगा। और अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप हमें कमेंट करके जरूर इस बताइएगा, ताकि हम और भी बेहतरीन ढंग से आपको समझा सके। तब तक के लिए आप सभी को फिर से एक बार जय हिंद।